ब्यावर्जिले के शहर सहित गामीन अंचल मिरविवार को बाबा राम देव मेले की धुम रही जगे जगे लोगदेव तब बाबा राम देव के मेलो का आयोजन धुम धाम के साथ किया गया शहर डवम ग्रामीन श्यत्र के भक्तों ने गाजो बाजों के साथ बाबा के दरबार में नेजे चड़ाय तता खिर चूरमे का भोग लगाया भक्तों ने बाबा के समक्ष शेत्र में खुशाली की कामना भी की मेलोगों लेकर लोगों में जोड़दार उत्साहर देखा गया शेहर मेवारी गेट बाहर इस्टित साजनिक बाबा रामदिर रामसा पीर बंजारा मंदिर पर मेले का आयोजन धुमधाम के साथ किया गया देरा तक चले मेले के बाद महारती कर मेले का समापन किया गया मेले का विद्वत शुभारम शनिवार को सुभे मंदिर परिसर पर जंडा चरहाने के साथ ही हो गया रविवार को भी दिन भर बाबा के दर्बार में दर्शनार्थियों का हुजूम उमड पड़ा देर राओ तक चले मेले में बड़ी संख्या में दर्शको ने मेले का आनंद लिया मंदे समीति के मंतरी लरेंद्र बंजारा ने बताया कि रवीवार को सुभे आरती एवं भोग परिसाथ के साथ मेले का शुभारंब हुआ जो देर राद तक चला, भक्तों ने बाबा के दर्बार में विशाल काय जंडे चढ़ाए, मेले में दर्शकों ने जूले, चक्री एवं स्टॉलों पर खाने पीने का आनद लिया, इसे प्रकार शार के शापुरा महला में भी बाबारामदेव का मेला उस्सा एवं उमंग के स कायोजित किया गया, मेले के दुरान सुबह से लोग बाबा के दर्बार में खीर चूर में का भोग लगाने ममनारियल चढ़ाने के लिए उम्डे रहे, यहाँ भी शेत्र के विबिन संगठनों के ओर से ढोलडमा को के साथ जंडे चढ़ाए गये, मेले में दर्शकों के लि में मेले कायोजन दुमधाम के साथ किया गया, वड़ी संख्या में ग्रामिरों ने डोल दमाकों के साथ बिंदोली निकाली और बाबा के दर्बार में नेजे चढ़ाए, शदालों ने बाबा को खीर चूर में का भूग लगाया है, मेले में मेलार्थियों के लिए जूले चक्री आदी भी लगाये गए, जिसमें जूलने का अनन दलिया, चाट पकोडी जले भी आदी किस टॉले भी लगाये गए, जहापर मेले में आए ग्रामिरों ने स्वात के चटकाले लगाये, देर शाम तक चले मेले में नर्बत्खेडा सहीत आसपास के गामों से लोग शर पंडा प्रताप सिंग चोहान परिवार की ओर से भी बाबा की दर्बार मिने जाचर है गया